और फार मैंगों क्या हाल चाय आर बहुत-बहुत स्वाग ए थे उनका वाज मेरी चैनल में पहली बार आए है यार एक काम करूँ चैनल के पर जाओ सब्सक्राइब करों घंटी बहर जाओ वर अंदर आज जाओ और जुम्हें साल में पहले भी आ चुके हैं यार इसे तो अपना है चैनल समझो तेक बहुत दिवाटिक लिगिंग नीव से हमारे एजुकेशन मिनिस्टर श्री रमेश्य शांक पोक्रिया लाइव आने वाले कब आज डेट है 4th of January वो 7th of January को 6 बज़े जो उनका कन्वेंशन टाइम रहता है 6 पीम को वो लाइव आने वाले है और उनका मेन अजेंडा जो डिसकुस करने वाले और जिस पर आपन फोकस करने वाले है वो रहेगा जेई एडवांस इसमें दो चीज़े हो सकती है पहला चीज जो आपके जेडवांस के नंबर अटेम्स होते हैं मानलो वह बंदा 2019 में अगर वो जेई एडवांस दिया होगा अपने बोर्स के साथ साथ उसका ड्रॉप ही रगा 2020 और वो बंदा थर्ड अटेम्स ठीक है के बाद जब ड्लॉप लेते हो उसके बाद खैक है तो आप तीसरा जेडवांस नहीं दे सकते हो अभी के लिए ओके और आप जेई-means तीन बात दे सकते हो एक बार उसके बार बोर्स के बाद वा रहा और उसके एक साल माधा थी क्या पता-इस बार अपन जेवांस के ठील क कर सके जो दूसरा बातापन करने वाले हैं उस दिन में जो वह डिसकस करने वाले हैं वो में भी रह सकता है 75% criteria scrap out ठीक है 75% criteria scrap out मतलब जितने भी लोग कर 2020 में हना जिरोंने जेए मेंस दिया था उनकी अगर 75% से कम थे तब भी they were eligible to take admission in the prestigious IITs, NITs and IIITs of India इस साल जब ब्रोशर है 2021 के जेही मेंस का उसमें clearly लिखा गया था कि आपका 75% criteria scrap out नहीं हुआ है and in case you want to take admission into this prestigious IITs, NITs and IIITs उस case में आपके 75% है जा फिर आपको टॉप 20% में रहना पड़ेगा of your both ठीक है तो यहां पर यह चीज शाद scrap out हो सकती है और इन दोनों में से कोई ना कोई एक चीज तो guaranteed है कोई भी अगर नॉर्मल इन सब्सक्राइब को समझ मां जागा कि एक special announcement करने हमारा इन दोनों में से कोई एक नएक चीज तो पक्का होने ही वाली है okay make sure that you subscribe to this channel क्योंकि अपन यहां पर पूरा सब्सक्राइब करने वाले हैं 7th of January को 6 वजे पूरा कहीं आपको जाने की सब्सक्राइब कर लो आपके बास नोट्रिफिकेशन साथ तरीक को आ जाएगा ठीक है गाईस तो दिस सेट फ्रॉम माई साइट समय आगे आप सब सब्सक्राइब लाने का अलविदा